अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि india जाने के लिए अगर कोई गल्फ़ में जॉब कर रहा है, उसको छुट्टी जाना है india, तो उसका passport का validity kitna din रहना चाहिए, और india से saudi arab या फिर गल्फ़ का कोई भी कंट्री जाने के लिए passport का validity kitna din hona chahiye, क्योंकि बहुत लोगों को इसके बारे में नहीं पता है, कन्फ्यूज़न है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। तो पहले बात करते हैं जो लोग गल्फ़ में ऑलरेडी है, जिनको छुट्टी जाना है, india जाना है, passport का validity आपका 60 डेज़ का होना चाहिए, 60 दिन। 60 दिन से कम रहेगा आपका इधर से एग्ज़िट वीज़ा नहीं लगता है। इसलिए आप लोग अपना passport को रिन्यू कर लीजिए, 3 महीना पहले, 6 महीना पहले ही रिन्यू कर लीजिए, उसके बाद आप जाइए। ये रूल है, मिनिमम अगर आप रिन्यू नहीं भी कर रहे हो तो 60 डेज़ रहेगा तभी आप जा सकते हो india. अब बात करता हूँ जो लोग india से saudi arabia या फिर गल्फ़ का कंट्री आएंगे, उनका passport का validity होना चाहिए 180 दिन, यानी 6 मंथ। ये है मिनिमम डेज़ का रिक्वायरमेंट। अगर 180 दिन से कम है आपका passport का validity तो फिर आप नहीं आ सकते, इसलिए अपना passport को आपको रिन्यू करना पड़ेगा, तभी आप जा सकते हो। अब देखिए, बहुत सारे लोग अब पूछेंगे कि भाई मेरा 7 महीना बाकी है, मैं अभी छुट्टी जा रहा हूँ india, फिर india में जा कर के मैं रिन्यू करूँगा, फिर आ सकता हूँ कि नहीं। तो देखिए, आप आ सकते हो, लेकिन बेहतर होगा आप पहले अपना passport को रिन्यू करा के जाइए। इधर आप एम्बेसी में करा लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन टाइम लगता है, 10 दिन में आपका passport आ जाता है, उसके बाद आप जाओ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि अगर आप passport को india जाके रिन्यू कराओगे ना, तो फिर डबल डबल passport आपको साथ में रखना होता है, एयरपोर्ट में इमिग्रेशन के समय चेक किया जाता है कि वही बंदा है या नहीं। तो इसलिए बेहतर है कि आप लोग अपना passport को पहले रिन्यू करा लीजिए, उसके बाद इधर से आप छुट्टी जाओ या फिर india से saudi arabia आओ। तो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। साथ में ये वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइए कि passport का validity kitna din रहता है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।